वेल्कम टू ब्रेन इंजिनियर्स तो आज हम आपके लिए इस वीडियो में लेके आए हैं हमारा जो सीरीज चल लए है नेम राय सुनदा थू उसका पार्ट नमबर फोर तो इससे पहले हमने तीन पार्ट जो है डिसक्स किये हैं तीन वीडियोद अप्लोड हो चुकी हैं जो तो अगर आपने नहीं देखी तो प्लीज उनको पहले जुरूर देखिए का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारी वीडियो का लिंक आपको टाइमली मिलता रहे और अगर कोई भी क्वेरी हो आपके कि उसके लिए आप कमेंड बॉक्स में कमेंड कर सकते हैं तो शुरू करते हैं हमारा आज का यह वीडियो तो इसमें हम 151 कुश्टन से शुरू करेंगे 1500 कुश्टन हमने डिसक्स अलरी कर लिए हैं ओके तो हमारा एक तो यह क्या अनुमा कुश्टन है श्प्रिंक्लर रिलीज ओफ लेटन हीट फ्यूजन ओके रिलीज ओफ लेटन हीट फ्यूजन नेक्स कॉश्टन नमबर 152 स्प्लिटिंग ओफ पॉड्स और फूट इन क्रेक्टरिस्टिक मैनर एट मैचुरेटी इस लोन आज तो जब मैचुरेटी पे आती है ओके पॉड्स जो हैं जातर उसमें जब पॉड्स जो हैं जब मैचुरेटी पे आती हैं तो उनकी स्प्लिटिंग हो जाती है ओके तो यह स्प्लिटिंग का जो क्रेक्टर है इसको हम क्या बोलते हैं इसको हम ओके नेक्स कॉश्टन नमबर 153 कॉंटिन्यूस कंजम्शन ओफ लथाइरस कॉज विच डिस कौन सा डिसीज हो जाता है तो उसको हम बोलेंगे लथाइरिसम इजी है याद रखना नेक्स कॉश्टन नमबर 154 लथाइरिसम डिसीज इस कॉस्ट दू कॉंटिन्यूस कंजम्शन ओफ लथाइरस विकॉज इट कंडेंज तो उसमें ऐसा क्या होता है कि जितसे लथाइरिस इसम हो जाता है तो याद रखेगा इस कॉश्टन को नेक्स कॉश्टन नमबर 155 तो अगर हमारी कैटल जो है उसको अगर लो मेगनेशम कंटेंट वाला जो अगर कंजूम करेंगी तो क्या हो जाएगा उनको इसको ग्रास टेटनी भी बोला जाता है नेक्स कॉश्टन कॉश्टन नमबर 156 स्टेट और कंडिशन ऑफ अट्मोस्फियर एट गिवन प्लेस हो एट गिवन इंस्टेंट ऑफ ताइम इस नोन एज तो डेफिनिशन है यह किसीज की डेफिनिशन है इस वेदर की 27 फिनाइल मर्कूरिक एसिटेट फिनाइल मर्कूरिक एसिटेट जिसको पी में बोला जाता है इसे केमिकल युज़ इन एगरिकल्चर क्रॉप्स टू इन ओर तो डिए तो किस चीज़ को जो है एफेक्ट रिदूस करने के लिए यूज किया जाता है इसको इसको आंसर इस Transpiration को कम करने के लिए Phenyl Mercuric Acetate यूज किया जाता है Next question number 158 Jowar is known as तो Jowar जो है उसको क्या बला जाता है That is Camel Crop or Kings of Coarse Grains Camel Crop बला जाता है Jowar को Jowar जो हमारी Sorghum को भी बला Sorghum हमारी Jowar होती है Confuse नहीं करना दोनों में Next question number 159 And Plant Rectangularity Is तो Plant Rectangularity क्या है That is Plant to Plant Distance and Row to Row Distance तो जब इसको मेजर करेंगे तो यह हमारी Plant Rectangularity आ जाए Next question number 160 In water erosion 3 meter deep and more than 18 meter wide gully is known as अगर जो water erosion से 3 meter deep और 18 meter से wide जो गली बन रही है तो उसको हम क्या बोलेंगे The answer is small gully तो यह हमारी Small gully होगी Next question number 161 In water erosion 3 to 9 meter deep and more than 18 meter wide with side slope 18 to 15 percent gully is known as तो अगर इस type की gully बनेगी जो 3 to 9 meter deep हो 18 meter से जादा चौड़ी हो और 8 to 15 percent उसका स्लोप हो तो उसको हम क्या बोलेंगे That is medium gully Okay Next question The direction from which the wind is coming is known as तो जिस direction से wind आ रही है उसको हम क्या बोलेंगे That is windward side Windward side तो जहां से जिस side से आ रही है उसको हम windward बोलेंगे और जिस side में जा रही है उसको हम leeward side बोलेंगे Next question number 163 agronomic measures are used to reduce erosion where slope is अगर कितना slope हो जिसको quare करने के लिए जिसको ठीक करने के लिए agronomic measures use करेंगे Okay The answer is less than 2% अगर 2% से कम slope है तो हम agronomic measures use करके ही उसको सही कर सकते हैं Next question number 164 when is terracing is Usually practiced on slopes ranging from तो bench terracing जब करनी है हमें तो कितना slope चाहिए The answer is 16 to 33 Okay 16 से लेके 33% अगर slope है तो bench terracing होगी Question number 165 the highest award presented to an agriculture scientist in the country is तो agricultural scientist है अगर कोई उसको उसके लिए highest award को उन सा है The answer is Rafi Ahmed Kidwai Award Okay Rafi Ahmed Kidwai Award Question number 166 in which five year plan agro climatic regional planning in India was initiated Initiated आएगा यहां पर Okay तो किस five year plan में शुरू गई की गई थी Agro climatic regional planning the answer is seventh five year plan Okay Next question number 167 Nitrogen fixation in rice figots is carried out by blue green algae with water fern तो कौन सी butter fern के साथ मिलके nitrogen fixation की जाती है Blue green algae से Okay The answer is azola तो blue green algae azola से मिलके nitrogen fixation करती है in rice field Next question The pattern of planting which has maximum plant population is तो किस type की planting में सबसे ज्यादा number of plants जो है present होते है The answer is cuboidal Cuboidal pattern में अगर हम plant करेंगे तो सबसे ज्यादा number of plants हम उसमें ब्लांड कर सकते है Next question Cultivation of crops which have different natural habits and zero competition is known as तो उन crops को हम क्या बोलेंगे जिनका natural habits भी different है और competition भी zero है तो हमारी वो parallel crops होगी Okay Parallel cropping होगी वो तो parallel ही चल रही है दोनों का एक दूसरे पर कोई effect नहीं है Next question number 170 The variety of wheat which is resistant to all the three rust तो वो कौन सी variety है wheat की जो तीनों की तीनों Brown, Brown rust, Yellow rust और हमारी Black rust तीनों के लिए जो resistant है The answer is Choti Lerma Okay, Choti Lerma तो अगर आप हमें comment box में बताएंगे के जो तीनों rust है उनका causal organism क्या है Okay उसको आप coin box में लिख के बताईए Next question number 171 How many times a return crop of sugarcane is advisable तो जो अगर हम return crop ले रहे हैं sugarcane की तो कितनी crops हमें लेनी चाहिए एक बार planting करने के बाद तो एक ही हम return crop लेंगे Okay, one time तो एक बार हम grow कर रहे हैं जैसे first year में उसके बाद उसको harvesting हो गई उसके बाद अब दोबारा उसी से उसी planting से जब grow कर रहा है तो एक ही फसल हम उसे लेंगे Okay Next question number 172 Cultivation of two or more than two crops of different heights simultaneously on a certain piece of land in a certain period is known as तो यह definition है किस चीज की definition है यह The answer is multi-storied cropping Okay, multi-storied cropping Question number 173 Nursery area required for seedling of one hectare rice field is तो अगर हमें एक hectare rice field में planting करनी है तो उसके लिए कितना nursery area चाहिए तो उसका 10% जाहिए होगा That is 0.1 hectare Okay, 0.1 hectare Question number 174 Tip burn of paddy is due to अगर paddy में tip burning हो रही है तो वो किस चीज की वजा से हो रही है The answer is Reduced O2 and N2 under submerged condition तो rice grow करता है submerged condition में तो वहाँ पर O2 and N2 की Deficiency हो जाती है Okay, availability कम हो जाती है तो इसके वजा से tip burning होती है Paddy में Next question Red and purple color of maize leaves due to the deficiency of तो किस nutrient की deficiency होगी अगर red or purple color हो रहा है मेज में Okay, तो answer आएगा इसका phosphorus Phosphorus की deficiency Next question The size of Thompson seedless grape is increased by the application of hormone Thompson seedless grape है उसका size हम कैसे increase कर सकते है The answer is GA3 Okay, गिबरेली कैसे अगर हम apply करेंगे तो उसका size increase हो जाएगा Next question number 177 Agronomy is derived from Two dash words कौन से words से derived है Greek word तो दो Greek word से बनी है Agronomy word First one Agros meaning field and normos meaning to manage Okay तो दोनों का meaning आपको याद रखना और Greek word है यह याद रखना है और वहीं अगर agriculture पूछ लिया चाहिए Agriculture word किस language से है तो वो आएगा हमारा Latin word Okay Agriculture Latin है और Agronomy Greek word है दोनों different है Question number 178 Definition of Agronomy Agronomy की definition क्या है The answer is Branch of Agricultural Sciences That deal with methods Which provide favorable environment to crop for higher productivity Okay तो वो हमें Agronomy क्या करते है वो method प्रोवाइड करती है जो हमारे environment के लिए फेवरेल है और crop के लिए भी फेवरेल है और उसकी productivity भी increase करते है Next question number 179 Who is known as father of Agronomy Father of Agronomy किसको जाना जाता है The answer is Peter Dacrisenji Okay Peter Dacrisenji Question number 180 Who is the author of book Opus Ruralium Camo Darum Okay एक book है यह किसी foreign language में है तो किसने लिखी है यह The answer is Peter Dacrisenji जो के father है Agronomy के Next question Who said that main principle of vegetation is water तो main principle vegetation के लिए water है तो यह किसने बोला था The answer is Van Helmont Okay Van Helmont Next question Who is known as father of weed science Weed science का father कौन है That is Jethro Tull Okay Jethro Tull है Weed science के father Who is the father of book author of book Horse Ho Husbandry Okay Horse Hoing Husbandry book के जो लिखी है वो किसने लिखी है वो author कौन है इसके That is Jethro Tull Same Next question The words Weeds and Zero Tulles Was firstly Given by तो सबसे पहले किसने दिये थे जो दोनों वर्ड Weeds and Zero Tulles तो यह भी हमारे father of weed science Jethro Tull जी ने दिये थे Okay Next Question number 185 Name the scientist who conducted pot culture experiments to increase the yield of crops by applying several materials like poultry dung litter gunpowder etc तो किसने किया था यह experiment The answer is Arthur Young Okay Arthur Young ने किया था यह experiment कि अगर हम different जो materials है like poultry dung हो गया Okay litter हो गया gunpowder हो गया तो यह अप्लाई करेंगे तो उससे increase होगी हमारी crop की yield तो यह experiment किया था Arthur Young ने Next question Who gave the concept of leaf area index तो leaf area index LAI किस ने दिया था यह concept The answer is Watson Watson ने दिया था 1948 में 1948 1948 1948 में Next question How the leaf area index is calculated तो leaf area index अगर हम calculate कर रहे हैं कैसे करेंगे Formula क्या है इसका That is Total leaf area over ground area Leaf area index is equal to Total leaf area over ground area Next question What is land equivalent ratio Land equivalent ratio क्या है LAR The answer is It means the relative land area occupied by a sole crop That is required to produce the yield Achieved in intercropping So if we understand Simple language So if we understand Intercropping एक area में तो उससे हमारे जितनी जीड़ी जीड़ी आ रही है Okay जितना produce कर रही है जितनी जीड़ी आ रही है उतनी जीड़ी देने के लिए अगर हम soul cropping करें Okay अगर हम soul cropping के लिए Soul cropping करें तो इंटर क्रोपिंग से जीड़ी आ रही है तो वह soul cropping में वही जीड़ी हमें कितने एरिये से मिलेगी Okay तो इसको बोलेंगे हम land equivalent ratio तो वह जीड़ी कितने land के equal होगी Okay The answer is तो यह मारा answer था Next question Question number 189 How the land equivalent ratio is calculated तो अगर हम land equivalent ratio को calculate करेंगे तो वह कैसे करेंगे क्या formula है उसका The answer is Yield of inter cropping divided by yield of soul crop तो inter cropping में A और B दोनों आ जाएंगे Soul cropping and Soul crop and inter crop दोनों को मिलाके divided by yield of soul crop तो single crop की yield को इंड़ीड कर देंगे Question number 190 What indicates that Inter cropping is beneficial तो क्या indicate करता है कि Inter cropping beneficial है The answer is Land equivalent ratio is More than one Okay अगर देखिए एक से एक रहेगी तो इक का मतलब है जितनी yield inter cropping में आ रही है उतनी ही Soul cropping में आ रही है Okay अगर वह एक से ज्यादा है Land equivalent ratio तो इसका मतलब है कि दोनों में जो हमारी जो Inter cropping है उसमें हम यादा ज्यादा इगड़ ले रहे हैं अगर हम Soul cropping करें उसी एरिया पर Okay तो यह हमें beneficial रहेगा और अगर एक से value कम रहेगी इसका मतलब कि Soul crop की जो तो हमारी production है वह ज्यादा है Inter cropping से Okay Next question number 191 Land equivalent ratio is 1.10 What does it means? तो अगर 1.1 है हमारी Okay 1.1 है Land equivalent ratio तो इसका क्या मतलब है That is It means mixture gives 10% more yield इसका मतलब है कि अगर हम Inter cropping कर रहे हैं तो हमें 10% ज्यादा yield मिल रही है Okay Next question number 192 What is the formula to calculate cropping intensity? अगर cropping intensity calculate करने है तो उसके लिए क्या formula है The answer is Total cropping area divided by net cultivated area into 100 Total cropping area divided by net cultivated area into 100 Okay काफी important question है याद रखियाएगा कहीं भी पूछा जा सकता है Next question What is the cropping intensity of India तो इस समय जो हमारे cropping intensity है वो कितनी आए लिएगी that is 136% Okay 136 136% है हमारी cropping intensity next question next question number 194 what is crop rotation crop rotation क्या है in crop rotation land is fixed but crop is rotated year after year on the same land example after cultivation of cereal pulses is grown in next year तो इसमें crop rotation क्या है crop की rotation कर रहे है हम land area same है बट उस पे हम पहले एक crop लगा रहे है उसके बाद दूसरी crop लगा रहे है okay same season में तो अगर हम change कर रहे है crop को तो वो हमारी crop rotation कर लाएगी next question what are the benefits of crop rotation अगर crop rotation करेंगे तो उसका benefit क्या है हमारे लिए the answer is it maintains and improves soil fertility fertility जो है soil की वो improve होगी it checks the soil erosion and conserves moisture erosion कम होगा and moisture conservation होगी next third point the incidence of harmful pathogens insect pest nematodes and weeds which are associated with particular crop can be managed तो उनको भी हम manage कर सकते है weeds को insect pest को nematodes pathogens को इनको हम manage कर सकते है अगर हम different crops crop rotate करते रहेंगे next question 196 what is cropping system cropping system kya है the answer is it refers to the cropping pattern used on farms and their interaction with farm resources associated farm enterprises and available component technology okay cropping pattern हम क्या use कर रहे हैं और उसका interaction हमारे बाकी के resources के साथ क्या है उसको हम cropping system बोलेंगे okay next question 197 what is crop rotation intensity crop rotation rotation intensity बूचा गया भी हमसे पहले पहले cropping intensity थी यह crop rotation intensity है the answer is CRI is equal to number of crops in crop rotation divided by number of years in crop rotation into 100 okay तो कितनी crops लग रही है कितनी crops है कितने years में उसको divide करेंगे multiply करेंगे 100 से next question 198 what is harvesting index harvesting index क्या है the answer is the ratio of harvested grain to total shoot dry matter okay दोनों की ratio है कितना हमाई जो है grain मिला है okay और कितना उससे कितना हमारा shoot का dry matter था उसका दोनों की ratio को हम harvesting index बोलेंगे next question question number 199 harvesting index is also known as तो इसको और किस नाम से जाना जाता है the answer is coefficient of effectiveness okay coefficient of effectiveness next कर last question हमारा what is the formula to calculate harvesting index harvesting index को अगर calculate करना उसके लिए क्या formula है the answer is harvesting index is equal to economic yield that is grain yield divided by biological yield that is grain plus straw okay into 100 economic yield over biological yield into 100 तो इस formula से हम harvesting index निकाल सकते हैं तो यह थे हमारे आज की 50 question तो part number 4 था हमारा यह आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजेगा शेर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके इलावा आप हमें टेलिग्राम पे और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन मिल जाएगा और इसके भी आप हमें फॉलो कर लीजिए तो मिलेंगे नेक्स वीडियो के लिए तब ते के लिए थैंक यू